Hello super learners, class 9 science से हमने शुरू किया था observing space telescope, जो कि आपका चैप्टर नंबर 18 है, और आज हम उसका देखने वाले हैं लेक्चर नंबर 2। लेक्चर 1 ऑलरेडी कवर्ड है एंड आज के लेक्चर में हम देखेंगे पेज 210 टू 212 पे आने वाले हर एक चीज के बारे में। स्टूडेंट्स, इस चैनल पे मैंने ये सारे चैप्टर क्लास 9 से कवर कर लिया है, इन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और अगर किसी भी चैप्टर का आपको नोट चाहिए तो फ्री ऑफ कॉस्ट आप हमारे इस Telegram Channel को ज्वाइन करके डाउनलोड कर सकते हो। शुरू करते हैं आज का lecture. My name is Jha, educator by choice, memory coach and creative learner, and हाँ, तुम सबका प्यारा भाई। देखो, ऑप्टिकल टेलीस्कोप में जो हम पढ़ रहे थे topic refracting telescope already covered हुआ लेक्चर 1 में। आज हम बात करने वाले हैं रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप के बारे में, जिसमें मिरर होता है और इसके दो प्रकार है। पहला है न्यूटोनियन टेलीस्कोप, जिसको हम डिटेल में देखने वाले हैं अभी, और दूसरा है कैसीग्रेन टेलीस्कोप, इसको भी आज हम अच्छे से पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं फिर न्यूटोनियन टेलीस्कोप से। देखो, बड़ी मुश्किल से इसको काला कलर किया गया है और हम डिटेल में पढ़ने की कोशिश करते हैं। देखो, तो यहाँ पे एक, आ, तुम्हारे पास दूर दराज कहीं पे कोई ऑब्जेक्ट है स्पेस में जिससे लाइट आएगा। अच्छे से समझते हैं। इस टेलीस्कोप में सबसे पहले यहाँ पे कॉन्केव मिरर होता है। क्या होता है? कॉन्केव मिरर। उसके बाद इस जगह पे एक प्लेन मिरर को थोड़ा इंक्लाइन करके रखा जाता है और फिर इस जगह पे जहां से तुम देखते हो वो होता है आई पीस। अब देखो, आई पीस क्या होता है? जहां से हम देखते हैं। ध्यान से देखना। अब क्या होगा, ये जो ऑब्जेक्ट है, सोर्स ऑफ लाइट है ऑब्जेक्ट, वहां से लाइट रे आएगा। Light rays coming from the space are reflected by the concave mirror. तो मान लो कि राइट रे आया, लाइट नहीं, लाइट रे, राइट नहीं, लाइट रे आया और ये जो कॉन्केव मिरर है इससे वो रिफ्लेक्ट होगा। तो जब ये लाइट रे रिफ्लेक्ट होगा तो ये लाइट रे कुछ इस तरीके से यहां पे जाएगा। ताक, ब्लू वाला रेज देख रहे हो। Before this reflected rays converge they are deflected by a concave mirror. तो अब ये कॉन्केव मिरर है, कॉन्केव मिरर का काम क्या है? रेज को कन्वर्ज कर देना। तो ये कन्वर्ज होने से पहले ही टकरा जाता है इस प्लेन मिरर से, ओके, और ये हो जाता है वहां से डिफ्लेक्ट, और डिफ्लेक्ट होकर के सीधे जाता है आईपीस के पास। देखना ध्यान से, they pass through the eyepiece and we get a magnified image of the source. तो ये जो लाइट रे आया है ब्लू वाला, वो यहां पे रेड कलर से मैं दिखा रहा हूं, यहां से पास होगा और क्या हो जाएगा, हमें एक क्लियर इमेज आईपीस के पास मिल जाएगा। बहुत ही सिंपल है। इसका रे डायग्राम देखते हैं। ये हमारा सेटअप है। किसी ऑब्जेक्ट से रे ऑफ लाइट आए, वो रे ऑफ लाइट टकराएगा कहां पे कन्वर्ज होने से पहले एक प्लेन मिरर से, प्लेन मिरर से वो डिफ्लेक्ट होकर आईपीस के थ्रू पास होगा और हमें एक image, large image, clear image मिल जाएगा। ये है न्यूटोनियन टेलीस्कोप। बहुत ही सिंपल है ना, इसको अच्छे से याद कर लेना, वीडियो को रिपीट करके देख लेना और अच्छे से याद करना, रे डायग्राम आ सकता है एग्जाम पे। अभी देखो मेरी बात, कुछ questions. Which of the following is not a type of reflecting telescope? तुम्हें नीचे आंसर देना। A Cassegrain, Newtonian, refracting both A and B. Reflecting telescope कौन सा नहीं है इनमें से?
हम्म, सही से बताना दूंगा आंसर। प्यारे बच्चों, तुम्हारा भाई अनअकैडमी पे काफी सारे फ्री लेक्चर्स लेता है जिसको तुम ज्वाइन कर सकते हो by simply clicking on the link in the description and using code SJSUPER10 if required. तो मेरे सारे अपकमिंग FREE Live CLASS में आ सकते हो। तुम्हें सिंपली SJSUPER10 ये कोड यूज करना है। बच्चों, मैं class 10, class 9 Maharashtra Board, class 9 और class 10 Maharashtra Board को पढ़ाता हूं और तुम आकर के मेरे लेक्चर्स में सीख सकते हो। बहुत सारे कॉन्सेप्ट को बहुत डिटेल में हम क्लियर करेंगे। मेरे प्रोफाइल का लिंक जब आप मतलब बेसिकली अपकमिंग क्लास पे क्लिक करोगे तो तुम मेरे प्रोफाइल पे जाके मुझे फॉलो भी कर लेना, जिससे तुम्हें सारे क्लासेस के नोटिफिकेशन टाइम पे मिलेंगे। टोटल 4 से 5 मिलियन मिनट्स बच्चों ने देखा है एंड काफी सारे बच्चे फॉलो करते हो, बहुत सारा पॉजिटिव फीडबैक है। The code you have to use is SJSUPER10। साथ ही साथ आप ये फ्री लाइव टेस्ट को भी दे सकते हो जो कि class 9 के लर्नर्स के लिए एब्सोल्युटली फ्री है। ये हर एक मंथ में रिन्यू होके चलता रहता है, तो आप कभी भी किसी भी मंथ में वीडियो देख रहे हो आप जाकर के फ्री लाइव टेस्ट दे सकते हो। Math, science, social science, English, इनकी आप प्रैक्टिस कर पाओगे। टोटल 12 क्वेश्चन, एक दर्जन क्वेश्चन और 60 मिनट दिए जाते हैं आपको। वेडनेसडे, फ्राइडे और सैटरडे को होता है 1 बजे और 8 बजे। इसमें इनरोल करने के लिए अगर आपसे कोड पूछा जाए तो आप सिंपली ये कोड यूज कर लेना SJSUPER10। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। All the links are in the description, don't forget to join my FREE Live CLASS। आगे बढ़ते हैं। अभी हमने न्यूटोनियन टेलीस्कोप देख लिया, अब हमारा काम है कैसग्रेन टेलीस्कोप को अच्छे से देखना। चलिए देखते हैं। मैं तुम्हें इस इमेज से ही सब कुछ समझा देना चाहता हूं आपकी बार, ठीक है। तो इस इमेज को तुम ध्यान से देखोगे, डॉटेड लाइन जो है ये एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है। इस ऑब्जेक्ट से क्या होगा, लाइट रे आएगा और ये तुम्हारा टेलीस्कोप है। इसका अरेंजमेंट कुछ ऐसा होता है कि इस जगह पे एक कॉन्केव मिरर रखा जाता है और यहां पे डाला जाता है कॉन्वेक्स लेंस, सॉरी एक कॉन्वेक्स मिरर डाला जाता है यहाँ पे। तो ऐसे दो चीजें हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे ध्यान से देखना क्या होगा पता है, इस जगह पे यहां जो दिख रहा है तुम्हें, यहां से हम देखते हैं तो यहां पे एक छोटा सा और एक लेंस डाला जाता है, आईपीस लेंस। अब देखो क्या होगा, तुम्हारा रे ऑफ लाइट इस ऑब्जेक्ट से आएगा, ओके, इस ऑब्जेक्ट से तुम्हारा रे ऑफ लाइट आया, रेड कलर से मैं तुम्हें दिखा रहा हूं। अब ये रे ऑफ लाइट यहां पे जो ये मिरर है इसके कारण क्या होगा, टकरा के वापस आ जाएगा। अब इस जगह से वापस से टकराएगा और ये आगे की तरफ आ जाएगा, ठीक है। और जब ये आएगा तो इस छोटे से जगह से पास होगा और तुम्हें यहाँ पे तुम्हारा आईपीस लेंस होगा जहां से तुम्हें सारी चीजें क्लियरली दिखेंगी। वर्किंग बहुत सिंपल है, let me repeat myself. देखो ऑब्जेक्ट है, तुम बुक में पढ़ लेना डिटेल में, रेड कलर से आया, कन्वर्ज हुआ, उस पॉइंट पे टकराया और फिर से गया ब्लैक कलर से। Is it simple? Very simple. तुम्हें खाली बुक में पढ़ना है और इसी के पीछे सब कुछ गायब कर दोगे, खाली ये लेंस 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 छोड़ दोगे, यहाँ पे एक लेंस छोड़ दोगे, यहाँ पे यहाँ पे छोड़ दोगे, तो तुम्हें जो मिल जाएगा वो है रे डायग्राम। ये तुम्हारा होमवर्क है। अगला सवाल, in Cassegrain telescope light rays are reflected from the dash mirror. तुम्हें बताना है कौन से मिरर से रिफ्लेक्ट होता है। टेक्स्ट बुक को पढ़ना जरूर, जानबूझ के थोड़ा कम पढ़ाया गया इस टॉपिक पे, ठीक है। चलिए अब देखो हमारा जो स्पेस है ठीक है, वहां पे खाली ऐसे विजिबल रेज नहीं है, कुछ कुछ हेवनली बॉडीज होते हैं जो स्पेस में है वो रेडियो वेव्स भी छोड़ते हैं। रेडियो वेव्स कुछ ऐसे वेव्स हैं जिसको हम अपनी आंखों से नहीं देख सकते। तो मैं लेक्चर वन में मैंने सिखाया था विजिबल रेंज जो हम देख पाते हैं और इनविजिबल रेंज जो हम नहीं देख पाते हैं, ठीक है, वेवलेंथ के। तो ये वो वेवलेंथ होते हैं जो हमें नॉर्मल आंखों से नहीं दिखते हैं। We can not see this radiation with our eyes. अब इन्हें देखने के लिए हमें स्पेशल टाइप ऑफ टेलीस्कोप का इस्तेमाल करना पड़ता है जो इस रेज को रिसीव कर सके, और उन टेलीस्कोप को हम रेडियो टेलीस्कोप कहते हैं। नाम से ही तुम्हें समझ में आ गया होगा कि ये रेडियो वेव्स को डिटेक्ट करते हैं। अब ये काम कैसे करता है देखो, यहां पे सबसे पहले तुम एक छतरी जैसा कुछ देख सकते हो, ये पैराबोलिक रिसीवर है एक प्रकार का, पैराबोलिक डिश है, और इसके सामने यहां पे इस जगह पे जहां पे मैं मार्क कर रहा हूं, मैं हाईलाइट करके दिखाता हूं तुम्हें, पुरानी इमेज में दिखाता हूं, ठीक है, इससे तुम्हें जल्दी दिखेगा। तो देखो ये एक प्रकार की छतरी है जो पैराबोलिक शेप में है, छतरी की तरह, और यहां पे एक रिसीवर है। ये वाला हाथ देख रहे हो मेरा, कैन यू पीपल सी, जहां पे मैं हाथ घुमा रहा हूं, ये तुम्हारा एक प्रकार का क्या है, रिसीवर है। तो क्या होगा नॉर्मली देखो कि मान लो कि ये एक हेवनली बॉडी है, यहां से रेज ऑफ लाइट ऐसे आ रहे हैं, और ये यहां पे क्योंकि ये इसका जो शेप है उसके कारण ये कन्वर्ज हो जाएगा और इस रिसीवर के पास जाएगा, ठीक है। तो जो भी लाइट या गैस के रेडिएशन, जो भी चीजें तुम नहीं देख पाते हो सिंपली, वो इसके थ्रू तुम देख पाते हो। देखो dish acts like a mirror, ये एक मिरर की तरह काम करता है और focuses the radio waves onto the receiver. Receiver पे सारे रेडियो वेव्स को फोकस कर देता है। और क्या होता है, जो इंफॉर्मेशन यहां से है वो ट्रांसफर होता है एम्पलीफायर, एम्पलीफायर से एक सीरीज में जाकर के सीधे कंप्यूटर में, तुम्हारा कंप्यूटर उसको डिटेक्ट करके एक इमेज देता है तुम्हें। Is it simple? बहुत बढ़िया और बहुत ही सिंपल है ये। अब देखो जीएमआरटी, जीएमआरटी का फुल फॉर्म बताता हूं। A large radio telescope called as giant meta wave, giant metre wave radio telescope, GMRT इसका फुल फॉर्म है, giant meta wave metre, sorry, giant metre wave radio telescope GMRT has been erected at Narayan Gaon near Pune. तो हमारे ही देश में ये है नारायण गांव पुणे में, ठीक है। अब इसको अच्छे से समझना। It uses radio waves having wavelength of about a metre coming from heavenly bodies and study those body. Heavenly bodies से जो भी रेडियो वेव्स आता है उनको ये रिसीव करता है। तुम सोचोगे ऐसे कितने लगाए गए हैं, तो ध्यान से समझो। This telescope is actually collection of thirty dishes. ये एक टेलीस्कोप ऐसे तीस डिशेस को मिला के बना है। मतलब समझो ऐसे तीन छोटे छोटे डिश है, ये सबको मिलाकर के बस एक टेलीस्कोप है। अब जो एक डिश है तुम्हारा, उसका जो डायमीटर है, जैसे मान लो एक डिश है ये, इसका जो डायमीटर है वो 45 मीटर का है, तो ऐसे 30 डिशेस मिलकर के अप्रोक्सीमेटली 25 किलोमीटर कवर कर रहे हैं। तो 25 किलोमीटर फैला हुआ एक अकेला टेलीस्कोप है ये, कमाल है ना। और ये हमारे देश में नारायण गांव in Pune. It is made up of such it it is made in such a way that it works as a single dish having diameter 25 kilometre. तो ये काम इस तरीके से करता है। देखो 25 किलोमीटर का एक सैटेलाइट बनाना मुश्किल था, तो साइंटिस्ट ने क्या किया, छोटे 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 सैटेलाइट्स बना दिए जो कलेक्टिवली काम कर रहा है 25 किलोमीटर डायमीटर की तरह एक सैटेलाइट का। गजब। This means that GMRT gives the same data that we would have got from a telescope having a single dish of 25 kilometre. मतलब ये जो जीएमआरटी वो वही इंफॉर्मेशन देता है जो ऐसे 25 किलोमीटर का डायमीटर वाला अगर हम एक टेलीस्कोप लगाते।
अब देखो मेरी बात सुनो, जीएमआरटी कहां पे यूजफुल होता है? तो GMRT help us to study solar system. इसने हमें मदद किया पढ़ने में सोलर विंड को, फिर से पल्सर्स को, supernova and also interstellar hydrogen clouds को। जीएमआरटी के कारण हम ये सब पढ़ पाते हैं, इनके बारे में हमारे पास इंफॉर्मेशन है। स्टूडेंट्स, अब एक क्वेश्चन है मेरा, GMRT help us to study Tim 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 Tim, तुम्हें इसका आंसर देना है नीचे कमेंट में। तीन ही क्वेश्चंस थे। अब एक छोटी सी बात मैं तुम लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं, क्योंकि आज के लेक्चर में इतना ही टॉपिक था कि बच्चों मैंने एक छोटा सा अपना प्रोडक्ट बनाया एंड that product is, ये प्रोडक्ट बनाने का जो मोटिवेशन है वो है कि मुझे यार कोई गाइड करने वाला नहीं था। मुझे हमेशा इस बात की कमी खली है कि अगर मुझे कोई गाइड कर दे, मुझे बताए कि हाँ ये ये स्टेप्स करना, मैं अपना दिमाग जरूर लगाऊंगा, बट ये गलतियां नहीं करनी है तो मैं अपने जीवन में और ज्यादा बचा सकता हूं। बट तुम्हें ना हो, इसलिए मैंने एक छोटा सा चीज बनाया जिसका नाम है पर्सनल मेंटरशिप प्रोग्राम। इसमें बेनिफिट्स ऐसे हैं कि तुम्हें मिल जाएगा मेरा पर्सनल नंबर, जिससे तुम मुझसे कभी भी कांटेक्ट कर सकते हो किसी चीज के भी रिगार्डिंग। डेडिकेटेड स्टडी प्लानर बना के तुम्हें दिया जाएगा, तुम्हें करियर गाइडेंस प्रोवाइड की जाएगी, वन टू वन डिस्कशन करेंगे हम तुम्हारे प्रॉब्लम्स पे, और तुम्हें इंप्रूवमेंट रिपोर्ट भी मिलेगा। और बेसिकली तुम्हें लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए इसका फैसला बहुत ही सिंपल है। अगर तुम्हें कभी भी जीवन में ऐसा लगा है कि कोई एक गाइड करने वाला होगा ना तो लाइफ में मचा दूंगा, तो तुम ये ले सकते हो। मैंने वन मंथ का वन नाइनटी नाइन रुपीज सोचा था, बट मैंने सोचा कि नहीं, मुझे इससे पैसे ज्यादा नहीं कमाने, सिंपली एक साल का नाइनटी नाइन रुपीज रखा है। डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करना, और अगर तुम ये कोड लगाते हो डिस्काउंट कोड विनर, तो वन नाइनटी नाइन रुपीज एक साल का ना देकर के तुम्हें खाली नाइनटी नाइन रुपीज देना पड़ेगा। तो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उस पर क्लिक करना है, आपको एक स्क्रीन आएगा, अपने डिटेल्स डालने, डिस्काउंट कोड में लिखना है W I double N R winner, apply हो जाएगा, अमाउंट नाइनटी नाइन रुपीज हो जाएगा एक साल का। पेमेंट करना है और थोड़ा इंतजार करना है, या फिर तुम रीडायरेक्ट हो जाओगे, तुम्हें सारी इन्फॉर्मेशन पता चल जाएगा, और नहीं तो थोड़ा इंतजार करना, ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर मैं तुम्हें खुद कॉन्टेक्ट कर लूंगा। अगर तुम ये ज्वाइन करोगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। चलिए, तो यहाँ पे ये वाला लेक्चर होता है खत्म। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड Subscribe, जो हमारा फर्ज होता है वो कर लेना तुम, और किसी तक शेयर जरूर करना। डिस्क्रिप्शन में सारे हमारे लेक्चर्स, सारे प्लेलिस्ट के लिंक है, तो अपने जूनियर्स को शेयर करोगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। And thank you so much for watching this video. Happy learning.